Hello everyone, welcome to my youtube channel, my name is Rattuka और आप देख रहे हैं देशी मॉम व्लोग इस वीडियो को एंड तक देखिएगा और पसंद आए तो प्लीज इसे लाइप कर दीजेगा और मेरे चानल को सब्सक्राइब जरू कीजेगा तो आज की जो वीडियो है वो में लेकर आई हूँ स्पेशली घर की लेडिज के लिए और ऐसे लोगों के लिए जिनको को कोकिंग का बहुत शौक है वेल्ट लॉकडाउन की वज़े से हम सभी लेडिज घर पर फसी हुई है और हाँ मैं यही बोलू की की फसी हुई है और हम सभी के उपर इतनी सारी जिम्यदारिया आ गई है बड़ों को समालना है जोटों को समालना है घर के काम कोकिंग और उसके उपर हम सभी को सबकी इम्म्यूनिटी का खास ख्यार रटना है तो मैं लिग रहा हूँ एक ऐसा प्रोड़क्ट जो आपको हिल्प करेगा आपके किचिन के काम में वैल हम सभी जानते है कि किचन में हमें सबसे जादा टाइम लखता है वान सब्सेता पाइल में दहीं या चासमकने में तो पर अगर आप बेकिंग के शौकी नियुने में तो बेक करने में आपको विस्क करना पड़ता है बहुर दे तक या फिर प्यास, टमाटर, लहसुन और अधर अधिये सार चीजे कांटे में बहुत टाइम लगता है तो यही काम असान करने के लिए मैं लेकर आई हूँ अगारो का मावल हैं ब्लेंडर एंड चॉपर तो चाहिए इसके बार में मैं आपको कम्प्लीट डीटेल बताऊंगी तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा कोई भी पार्ट स्किल्ट मत कीजेएगा तो सबसे पहले जांते हैं कि इस बोक्स पर क्या क्या डीटेल लिखी हुई है ताकि हमको एक मोटा मोटाा आईया लग जाए कि इसका क्या क्या काम है और इसकी क्या क्या फीचर्स है तो जब आप देखते हैं अगारोहंड ब्लेंड ऑफिल के इस box पो तो इसमें लिखा हुआ है blending, chopping and cooking दोस्तो जब हम इस box को देखते हैं अगारोहंड ब्लेंड सुपर के box पे इसमें लिखा है blending, chopping and whisking और आप देख भी सकते हैं यह जो इसकी parts है यह है chopping के लिए, यह है blending के लिए और यह है whisking के लिए तो इसके अलावा इसमें आप देख सकते हैं multi speed with precise control इसके जो hand है इसमें multi speed control दिया हुआ है तो उसकी मदद से आप जो है इसकी speed control कर सकते हैं साथ ही साथ यह आता है 800 watt की motor के साथ आप देखते हैं कुछ और features इसमें detachable stick blender design है आप देख सकते हैं यह detachable है तभी यह दो जो है इसके features इसमें attach हो पाएंगे साथ ही साथ इस तरह की कुछ cord मिलती है जो blades है वो stainless steel है, anti splash guard इसमें लगा हुआ है दो speed की setting है इसमें अब बढ़ते हैं यह कुछ और details की तरफ यह जो है आप देख सकते हैं इसमें 600 ml का इस तरह का blending jar आता है 500 ml का chopper बाउल आता है और stainless steel विसकर आता है इसके अलावा आपने जानी लिया है 800 watt की मोटर है 230 watt यह जो है इसकी rated voltage है इसका वजन है मात्र 1.42 kg यह यह बहुत light weight है आप इसे असानी से use कर सकते हैं जो इसका price है market price है जो box पर लिखा हुआ है 3,999 रूपे लेकिन यह amazon पर काफी अच्छे discount पर available है इसका price और इसका जो link है amazon का वो मैं आपको description में mention कर दूँगी अब वहां से उसे चेक कर सकते हैं दोस्तों बाते बहुत हो गई box की अब देखते हैं अंदर का actual product की यह सारी जो बाते इसके लिखी है क्या वाकई यह अंदर वैसा ही है तो उसको हम जानेंगे इसको open करते हैं इस तरीके से पूरा packed होकर आया है बहुत ही बहतरीन तरीकी से packed होकर आया है इसमें यहां पर है यह detachable यह जो machine है वो उसके अलावा यह blender जो attach हो जाता है इस machine पर फिर बात आती है हमारे जार की और साथी साथ whisker की और यह i think whisking tool का attachment है उसके बाद आती है बाद हमारे chopping tool की और यह chopping tool का jar है और यह एक plate दिया है और यह काफी sharp plate है मुझे समाल के गाम पढ़ना पड़ेगा यह काफी sharp है इसमें आप इसे attach कर सकते हैं don't worry guys मैं आपको पूरी तरीके से सारी चीज़े दिखाऊंगे अच्छे तरीके से detail में यह भी मैंने बस इसे open किया है साथ ही साथ आपको यहाँ पे मिलता है यह आगारो का manual इससे आप सारी details जान सकते हैं और इसके पीछे दो साल की warranty है इसमें guys दो साल तक अगर कोई भी issue हो चाता है तो आप contact कर सकते हैं अगारो की team से साथ ही साथ आपको मिलता है एक बड़िया सा voucher दो सो रुपे का ptm voucher तो चलिए अब इतना ही था box में आप दिखाती हूँ main product सारे एक एक करके में निकाल दिये हैं और आप देख सकते हैं कुछ इस तरीकी की यह instrument है इसके attachments है चलिए गाइस आपको एक एक करके सारे attachments और इस main product के बारे में बताती हूँ सबसे पहले हम बात करते हैं इस stick की इस पर जो है सारे attachment लगेंगे चाहे वो blending हो चाहे वो whisking हो या हो chopping इसमें सारे attachment लगेंगे और मैंने शुरुआत में आपको बताया था कि इसमें अलाग अलाग speed mode है आप यहां से काफी असानी से blending या chopping या फिर whisking करते हुए उनके mode को speed को control कर सकते हैं इस तरीके से और यहां पे आप देख सते हैं यह दो buttons है और यह दो button है जिसकी मदद से आप product को यहां पे लगा पाएंगे और उन्हें detach कर पाएंगे और wire जो है वो भी काफी लंबी ह आप देख सकते हैं मैं आपको दिखाती हूँ यह लंबी wire है यह मुझे लगा इस तरीके से easiest रहेगा आप सभी को एक wire का idea भी हो जाएगा इसमें आपको blender जो है उसका stick attach कर के दिखाती हूँ यह कुछ इस तरीके का blender का stick है यहां से वो attach होगा और यहां पे इसके blades है यह आपने गीला मसाला बनाया है उसे आपको कड़ाई में या फिर बरतन में ही पीसना है तो इसकी मदद से आप उसे असानी से blend कर सकते हैं आपको especially उसको निकाल के ठंडा करके उसको mixi में blend करने की जरूरत नहीं पड़ेगी इसकी मदद से आप उसे असानी से blend कर पाएंगे तो चलिए जली से मैं आपको इसको अटाच करके दिखाती हूं ये बिना किसी महनत के हो गया है अटाच और जब आपको इसको निकालना है रिमूव करना है आपको ये बटन प्रेस करने हैं side के 2 जोर से और ये निकल गया फिर उसे दिखाती हो ये असानी से हो गया ये तो तो अपको आंडा बनाना है। आपको बेकिंग करनी है। आपको कुछ मतना til रबिवोट ट्वर्वा तो आप इसकी मदद ले सकते हैं। ये विस्कर है काफी lightweight है और यह आप आटाच की जिए और इस attachment को मेंन पर अटाच कीजिए ये bulletsFX यह पूरा विस्कर तयार है और यह काफी बड़ा इसके साथ ये कंटेनर दिया गया है जिसकी मदद से आँ विस्क करेंगे और इस पे जब आँ विस्क करेंगे क्योंकि ये काफी गहरा है तो जो चीजें है वो छलक कर बाहर नहीं आपाएंगी अगेर इसमें मोड्ज है अलग-अलग आप स्पीड कंट्रोल कर सकते हैं और उसके हिसाब से इसमें चीजें विस्क कर सकते हैं और जब भी फिर आपको वॉश करना है, टेक दिस आउट, मेन अटैच्म gradually seráigtook होभा पिए जैजें strapper और विस्कर के पाद बारी आती है फुमारी मेजे से टेली काम पड़ता, और वह यह यह चॉपर इसमें आता है ताक्मेजेस के फिक्स करना है यह कवर के साइट में 5ड रहें का स्टमण … इस इसे यहां पर फसाना है बस यह fix हो गया है और इसके बाद आपको इस पर attach करना है यह हमारा stick और फिर आप इसे चला कर जितनी भी सब्जियां है जैसे की प्यास, टमाटर या फिर आजकल जो है हमें खीरे का रायता बनाना है तो खीरा इसमें चॉप कर सकते हैं साथ ही साथ प कुछ ही मिंटो में तो यह था अगारो का hand blender and chopper लेकि आप जागाने हैं भी कहीं मत जाएगा क्योंकि मैं दिखाने वाली हूं इसका first try इसे use करके कि इतनी जो यह बात ही करते हैं क्या actual में यह काम भी करते हैं तो देखने के लिए वीडियो एंड तक देखेगा skip पिल्कुल दोस्तों try करते हैं सबसे पहला जो है यह blender मैं try करने वाली हूं और जिसके लिए में लाई हूं यहां पर दही हम देख सकते हैं यह कुछ ऐसी है klots के form में है और जब मैं इसमें blend करूंगी तो इसका कैसा texture हो जाएगा दही का यह देखना है तो सबसे पहले तो हम यह attachment इसमे fix कर लेंगे और उसके पार हम इसमें लेंगे दही के हमने एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नौ दस दस चलाए दिखाई दिया है texture दही का कुछ है इस तरीके का है और आप देखते हैं दही का texture कैसा होता है blend करने के बाद दोस्तों यह देखिए यह है buttons इसको और यह speed है इसकी मदद से यह यह चलेगा और इसकी मदद से इसकी speed जो है यहाँ पे आप max और min कर सकते है minimum और maximum कर सकते हैं तो अभी तो हमें कुछ जादर जरूरत नहीं है minimum पे ह आप देख सकते हैं पहले जो दही थी वो कितनी clot form में थी और अब हो गई एकदम स्मूध यानि कि जैसे लसी हो जाती है ना बड़कुल लसी के form में हो गई है पहले texture देखा ही ता दही का और अब देखिए texture दही का में मिंटो में तयार हो गई घर की ताजी लसी और अब हम इस attachment को यहां से प्रेस करके दिखा लेगे और इसको आप वाश कर दीजिगा याद रखिए का दोस्तों आपको यह stick को वाश नहीं करना है इसको पास आप अच्छे से साफ कर दीजिए और इसको आप अच्छे से व स्टिक से और इसके बाद मैं तयार करने वाली हूँ होल वीट पैंकेक का जो बैटर है जिसके लिए मैं लूँगी आटा यहां में विपास एग्स नहीं थे नहीं तो आसान हो जाता काम उपस थोड़ा चीनी और साथ ही साथ मेलूगी दूथ हमें आपको इक बांथा दिखा देती हो धार होता यह है कि डालते जाओ थोड़ तरह विश्क करते जाओ टालते जाओ लकिन मैंने एक साथ ही डाल दिया अप तेखो ट्राइ कर कर देखते है कि वीस चैसे प्सक्ते º 2 देखिया आटे को बटन एक स्मूढ बैटर कर दिया कै। ब्लेंड़िंग ह новin हो गया है और विस्किंग हो गया है अब बारी आती है चॉपिंग की तो यहां पे मैं रेक्स दे दी हैं काफी सारी सब ले मोटे मोटे अब मैंस डाल कि देखती हूं कि कैसे चॉप करता है इतना डाल देती हो एक्तम सारा नहीं डालती विचारे पीद चॉप करती हुआ तो सबसे पहले मुझे करना इसे लोग ताकि यह निकलकर कांड ना कड़ए और मेरे मीम्स अना बन जाए फिर और आप बार ही आती है इसे अटाच करने के यह अब इसे करते हैं चालू क्या हो गया उस तो गरबड है गाई से मैंने कुछ तो गरबड करी है मैंने सईसे साटाच ने किया इसलिए चालू नहीं हो रहा है करने के लिए कि चल भी राया नहीं मैंने इसे जो है अटाच कर दिया लिए चल क्यों नहीं राकुछ तो गर्बड है इसकी कुछ गर्बड करी है मैंने तया है इस वजे दिए प्लग जो था वजी लिया था और ये इस वजे दिए चल नहीं रहा तो आप मिझे नगा या कि यार बिचारे प्रोड़क पे इतनी जुल्म नहीं हाना चाहिए अब इस इच्छे साथ हो गया है यह हो गया है यह लगा दिया है मैंने कि यह फिट हो गया एक्दम से अब स्टार्ट करते हैं अंता अक्षडी लेक्षट प्रभी बना और आप देख सकते है गाईस मैं प बढ़िया से बारिक पीस दिया है घर चांटने कि अब आप आप पर zी काटने की Filme से मैंने काब आप two- बनता है यह मैंने फिट किया इसको कुछ ऐसे अर यह हो गया फिट और आप मैंसे पीसने वाली हों अब बस सबस्जियों का हो गया है पिसना पूरा और अब मैं जो है इसमें निकाद देंगी तो और अब मेरी क्यों है सब्सियां बढ़िया तरीकिसी चॉप ओगे आप देख सकते हैं इसमें सब्सियों इसको के ऐसे के बड़िया तेयार हो जाएगा सबसी तेयार हो जाएगी आपका सैंविच तेयार हो जाएगा इस पर थोड़ी सी मेयो नीज डालिए काली मिर्च डालिए थोड़ा और इगानो डालिए ब्रेट के बीच में रखके खाई आहा हा क्या स्वाद आएगा तो यह था अगारो हैं गेडर एंड चॉपर का कमप्लीट रिव्यू ट्रायल एवरीथिंग आपको यह प्रोड़क्त पसंद आया रहा हो जहां तक बात रही मेरी भाई मुझे तो यह प्रोड़क्त बहुत अच्छा लगा और वाकई इसने मेरा मितलब महरत वाला काम चुट सकते हैं और बस अब अपनी वाइफ को अपनी मदर को अपनी सिस्टर को गिफ्ट कीजिए अगारो का हांग टेंडर एंड चॉपर और फिल्म से बनवाईगे बढ़िया बढ़िया खाना और अपनी इमिर्टी बनाईए और स्ट्रॉंग तो बस आज की वीडियो में इतना ह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार और अपना ध्यार रखिएगा